हेलो फूडीज, मैं Saba Firoz Sheikh and welcome to Saba's kitchen. आज हम बनाएंगे झटपट से बहुत ही मज़ेदार गुड़ और गेहूं के आटे का हलवा। अगर अचानक से आपका मीठा खाने का मन करे या फिर कभी अचानक से गेस्ट ही क्यों ना घर पर आ जाएं, तब आप गुड़ और गेहूं के आटे का ये डिलीशियस हलवा बनाकर सर्व कर सकते हैं। सो चलिए बनाते हैं गुड़ और गेहूं के आटे का बेहद लजीज हलवा। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। गुड़ और गेहूं के आटे का हलवा बनाने के लिए मैं छोटे से पैन में एक बड़ा चम्मच घी गरम कर रही हूँ, क्योंकि मैं इसमें फ्राई करने वाली हूँ ड्राई फ्रूट्स। तो ये मैंने थोड़ी सी किशमिश ली है, बारह पंद्रह किशमिश। तो हम किशमिश को फ्राई करेंगे जब तक कि ये ऐसे फूल नहीं जाती। अब किशमिश कैसे फूलते हैं इसे हम तुरंत ही घी में से निकाल कर रख लेंगे इस तरह से किसी बर्तन में। और फिर किशमिश के बाद फ्राई कर लेंगे बादाम, काजू और पिस्ता। देखिए, ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने से ड्राई फ्रूट्स में जो मॉइस्चर होता है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाता है और ड्राई फ्रूट्स खाने में क्रंची भी लगते हैं। पर आप चाहें तो इसे बिना फ्राई किए ही चॉप करके हलवे में ऐड कर सकते हैं। देखिए, इसे हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस जैसे ही हमारे ड्राई फ्रूट्स हल्के से सुनहरे हो जाएंगे तो इसे भी हम घी में से निकाल करके रख लेंगे इस तरह से बाउल में। तो लीजिए, सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने घी में से निकाल लिए और इसे मैं चॉप भी कर दूंगी जब ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे। लेकिन फिलहाल हम इसे साइड में रखकर बढ़ते हैं अगले प्रोसेस की ओर। अब ये मैंने एक कप जैगरी पाउडर लिया है, यानी कि पाउडर वाला गुड़ एक कप। देखिए, हलवा बनाने के लिए ज़रूरी नहीं कि आप पाउडर वाला ही गुड़ लें, क्योंकि मेरे पास ये पाउडर वाला गुड़ है तो मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। पर आप चाहें तो डिले वाला गुड़ ग्रेट करके ले सकते हैं, एक कप से सवा कप करीब। जितना मीठा हलवा आप बनाना चाहते हो एक कप गेहूं के आटे के हिसाब से गुड़ का सिरप बनाएं, दो या तीन कप पानी डालकर। पानी डालने के बाद गुड़ के पिघलने तक धीमी आंच पर सिरप को चम्मच से तले पर चलाएं ताकि गुड़ आपके बर्तन के तले पर चिपके नहीं। और क्योंकि ये मेरा पाउडर वाला गुड़ है इसलिए गुड़ जल्दी ही मेल्ट भी हो गया। तो बस गुड़ के ऐसे पानी में घुलते इसे रख दे साइड में और फिर ले ले एक नॉनस्टिक कढ़ाई। और फिर जैसे कि आप देख सकते हैं इस कढ़ाई में ये मैंने ले लिया है एक कप गेहूं का आटा मेजरिंग कप से नाप कर। अगर वजन से आप आटा ले रहे हो तो एक सौ पचास ग्राम करीब गेहूं का आटा आप ले लें। और फिर इसे धीमी आंच पर भुने पाँच मिनट के लिए लगातार चम्मच से चलाते हुए। देखिए, बहुत से लोग आटे को घी में भूनते हैं, जो कि थोड़ा सा लंबा प्रोसेस लगता है मुझे भुनाई का। आटे को अगर हम सूखा ही भुने तो यकीन माने एक तो ये जल्दी भुनता है और हलवा कच्चा रहने की गुंजाइश ही नहीं। इसलिए अगर आप गेहूं के आटे का हलवा बनाएं तो एक बार इस ट्रिक से हलवा बनाकर ज़रूर खाएं। ये लीजिए, आटा मेरा भुन चुका है। आटा भुनने की सच में बहुत ही बढ़िया महक आने लगी और इसका कलर भी आप देखिए जो कि हल्का सा ब्राउन हो गया है। तो गेहूं का आटा इस तरह से भूनते हैं। अब ये मैं इसमें तीन चौथाई कप देसी घी ऐड कर रही हूँ। देखिए, हलवे में घी का टेस्ट बहुत मायने रखता है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि बेस्ट क्वालिटी का देसी घी ही हलवा बनाने के लिए आप इस्तेमाल करें। और घी का रेशियो भी मैं आपको बता देती हूँ, गेहूं के आटे के हिसाब से बहुत ही सिंपल है। यहाँ आपको एक कप गेहूं के आटे के लिए बराबर का एक कप घी लेना है, लेकिन पहले तीन चौथाई कप घी डलेगा इस आटे में।
और बाकी बचा एक चौथाई कप घी हम हलवा पक जाने के बाद डालेंगे। पर हाँ, जब आप गेहूं के आटे को भूनें तो ध्यान रखें इसे लगातार चम्मच से चलाते रहें और फ्लेम को लो ही रखें और इसे एक बार फिर से भुनें धीमी आंच पर आठ से दस मिनट के लिए। देखना आप धीमी आंच पर इसकी बहुत ही अच्छे तरीके से भुनाई होगी। यह हलवा बनने के बाद खाते वक्त आपको ज़रा भी टेस्ट में कच्चा नहीं लगेगा और ना तो ये गले में आपके कहीं भी चिपकेगा। ट्रस्ट में मुंह में रखते ही ये हलवा घुल सा जाएगा अगर आप मेरे इस बताए हुए तरीके से ये हलवा बनाते हैं तो। सच में इतना माउथ मेल्टिंग हलवा बनता ही है। खैर, गेहूं के आटे को घी में भूनते हुए मुझे आठ से दस मिनट करीब हो चुके हैं और आटे का टेक्सचर भी अब आप देखें जो कि थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। अब इस स्टेज पर हम गुड़ का सिरप ऐड कर लेंगे। देखिए, गुड़ का सिरप एक हाथ से इस तरह से पलटते जाएं थोड़ा थोड़ा करके और फिर दूसरे हाथ से सिरप को आटे में इस तरह से चम्मच से मिलाते रहें। ऐसा करने से आपके आटे में गांठें नहीं पड़ेंगी। तो लीजिए, गुड़ का सारा ही सिरप मैंने आटे में डाल दिया। अब आटे को चम्मच से इस तरीके से चलाते हुए मिलाते रहें। इसे हमें तब तक के लिए मिलाते रहना है जब तक कि हमारा आटा इस तरह से बिल्कुल सॉफ्ट सा हलवे के फॉर्म में नहीं आ जाता। ये देखिए, गेहूं के आटे और गुड़ के सिरप को मैंने बहुत ही बढ़िया से मिला लिया है। तो जब आपका आटा भी इस तरह से हलवे जैसा दिखने लगे तब इसमें फ्लेवर के लिए ऐड कर ले वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर, चार पांच हरी इलायची के दानों को बारीक कूट करके डाल दें और फिर डालें फ्राई की हुई किशमिश और फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स जिसे मैंने ठंडा होने के बाद चॉप कर लिया था। तो चलिए अब इन सभी चीज़ों को भी बढ़िया से इस हलवे में मिला लें और फिर इन्हें हलवे में मिलाने के बाद अब इसमें बाकी का एक चौथाई कप घी डालकर मिला लें। देखिए, अभी ये जो घी इस पॉइंट पर हम ऐड करेंगे इसे आटा एब्जॉर्ब नहीं करेगा, बल्कि घी को आखिर में डालकर मिलाने से हलवे में शाइन यानी कि चमक आएगी और हमारे इस हलवे का कलर भी चॉकलेटी सा हो जाएगा, क्योंकि हमने डाला है गुड़। और घी डालने के बाद हलवे को मैंने पाँच मिनट धीमी आंच पर और पका लिया लगातार चम्मच से चलाते हुए, जिससे कि आप देख सकते हैं गुड़ पकने पर गर्माहट की वजह से इसका कलर इतना नेचुरल चॉकलेटी जैसा हो गया है। तो फाइनली ये हमारा गुड़ और गेहूं के आटे का हलवा बनकर तैयार है। तो इस स्टेज पर गैस को कर दे बंद और इसे रूम टेम्परेचर पर थोड़ा सा नॉर्मल हो जाने दें और फिर उसके बाद इसे आप सर्व करें। मेरे इस बनाए हुए गुड़ और गेहूं के आटे के हलवे का टेक्सचर आप देखें कितना ही सॉफ्ट है। और जैसा कि आप इस हलवे को सर्व करने पर देख ही सकते हैं, मेरे इस हलवे में ज़रा भी सूखापन या किसी भी तरह की गांठें यानी कि लम्स नहीं है। तो देखा आपने कितना आसान है गुड़ और गेहूं के आटे का हलवा बनाना। तो फिर आज ही बनाइए गुड़ और गेहूं के आटे का हलवा और बताइए कमेंट में कि कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी। I hope foodies आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। So thank you so much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो पर एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.